Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम th October का Indian Express डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like, share and subscribe. यहाँ पर जो फर्स्ट न्यूज़ है, prime minister Modi G twenty summit के लिए इटली जा चुके हैं। इसके अलावा यहाँ पर इटालियन प्राइम मिनिस्टर के साथ एक बाईलेटरल समिट भी होगी। तो prime minister Narendra Modi met Italian prime minister Mario Draghi and top leaders of the European Union in Rome on Friday ahead of the G twenty summit on Saturday. तो इंडिया और इटली यहाँ पर एक एनर्जी ट्रांजिशन के ऊपर कोई जॉइंट डॉक्यूमेंट पब्लिश कर सकते हैं, तो जब वो होगा हम देख लेंगे। इसके अलावा यहाँ पर फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन के साथ भी मीटिंग होगी, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो के साथ भी मीटिंग होगी और बाकी इंडिया ईयू फ्रेंडशिप के ऊपर कुछ डिस्कशन होगा। तो यहाँ पर जो भी डिस्कशन के बाद फाइंडिंग्स आएगी वो सब हम डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज़ है, आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास जी जो हैं उनको यहाँ पर री अपॉइंटमेंट दे दिया गया, तो उनका टेन्योर तीन साल और बढ़ा दिया गया है। तो the union government Friday extended the tenure of Reserve Bank of India governor Shaktikanta Das for another three years till December twenty twenty four. अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने ये बात बोली थी I R C Ts को कि आपकी जो भी कन्वीनियंस फ़ी में आपको जो भी रेवेन्यू कलेक्ट होता है उसका फिफ्टी परसेंट आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देना पड़ेगा। लेकिन बाद में गवर्नमेंट ने बेसिकली इस बात से पीछे हट गया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो इंपॉर्टेंट ये है कि गवर्नमेंट को कोई भी अनाउंसमेंट करने से पहले एक बार सोचना चाहिए। एक बार पब्लिक में कोई भी अनाउंसमेंट हो जाता है तो उसके रेपरकशन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल जब यहाँ पर गवर्नमेंट ने ये बोला कि I R C Ts का आपको आधा कन्वीनियंस फीस यहाँ पर शेयर करनी पड़ेगी, तो उसके बाद स्टॉक बहुत ज़्यादा क्रैश कर गए। तो in a curious policy flip flop, तो ये जो पॉलिसी है, पॉलिसी में फ्लिप फ्लॉप नहीं होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। तो in a curious policy flip flop the ministry of railways on Friday reversed the decision taken less than twenty four hours earlier in which it had asked Indian Railway Catering and Tourism Corporation to share with it half the revenues. उसके बाद शेयर क्रैश हो गए, फिर उसके बाद उन्होंने बोला नहीं नहीं, कोई भी ऐसे कन्वीनियंस फ़ी का रेवेन्यू शेयर नहीं करना होगा। अब I R C Ts क्या है, तो एक गवर्नमेंट कंट्रोल्ड कंपनी है जो कि ticketing, catering, tourism services provide करती है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, बाकी और कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ फर्स्ट पेज पर थी नहीं। तो पॉलिसी सर्टेनिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं, आप खुद देख सकते हैं। आगे चलते हैं। कल हमने जुवेनाइल जस्टिस के बारे में तो सब कुछ पढ़ ही लिया था। अब नीति आयोग ने ये बोला है जो प्राइम मिनिस्टर जन आरोग्य योजना है उसका कवरेज बढ़ा देना चाहिए। और वो कवरेज इसलिए इसलिए बढ़ा देना चाहिए क्योंकि जो रिच लोग होते हैं वो अपना हेल्थ इंश्योरेंस खुद खरीद लेते हैं, जो बहुत पुअर लोग होते हैं उसके लिए यहाँ पर गवर्नमेंट का पी एम जे है, लेकिन जो मिडिल वाले लोग होते हैं वो उनको हेल्थ इंश्योरेंस नहीं मिल पा रहा और उनके ऊपर कोई भी अगर हेल्थ की प्रॉब्लम आती है तो बेसिकली वो क्या होता है, उनके इतने ज़्यादा पैसे खर्च हो जाते हैं कि वो पॉवर्टी लाइन के अंदर फॉलो होने लगते हैं। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो highlighting that at least thirty percent of the population, तो लगभग तीस परसेंट जो पॉपुलेशन है, और अगर एब्सोल्यूट नंबर्स में देखें तो चालीस करोड़ लोग हैं जो कि मिसिंग मिडिल है।
उनके पास कोई भी हेल्थ इंश्योरेंस है ही नहीं, तो उनके पास कोई भी फाइनेंशियल प्रोटेक्शन नहीं है हेल्थ के लिए। तो नीति आयोग ने सजेस्ट किया जो प्राइम, जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है उसका हमें एक्सटेंशन कर देना चाहिए। तो in report titled health insurance for India's missing middle release Friday, the NITI Aayog said the Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana जो कि लॉन्च की गई थी सितंबर दो हज़ार अट्ठारह में, उसका एक्सटेंशन कर देना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर नीति आयोग ने तीन बातें बोली, तीन मॉडल्स बोले हैं। पहली बात ये कि लोगों को अवेयर करना चाहिए हेल्थ इंश्योरेंस के लिए कि हेल्थ इंश्योरेंस वो लें, क्योंकि अगर वो हेल्थ इंश्योरेंस नहीं लेंगे और ऐसी कोई हेल्थ, जैसे पैंडमिक आ गया, पैंडमिक में बहुत लोगों को कोविड हुआ, कोविड की वजह से बहुत सारे पैसे खर्च हो गए, जिसकी वजह से वो पॉवर्टी, पॉवर्टी में आने लग गए। तो जो मिडिल क्लास है वो बहुत आसानी से पॉवर्टी में फॉल हो जाता है अगर कोई भी हेल्थ का कैटेस्ट्रॉफ आता है। दूसरी बात यहाँ पर नीति आयोग ने बोली कि एक स्टैंडर्डाइज्ड हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आप किसी भी इंश्योरेंस कंपनी में जाओ, वो आपको इतने सारे दिखा देती है कि ये हेल्थ इंश्योरेंस, वो हेल्थ इंश्योरेंस, तो इंसान को समझ नहीं आता उसके लिए कौन सा हेल्थ इंश्योरेंस अच्छा है। तो यहाँ पर ये बोला गया कि एक स्टैंडर्डाइज्ड हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट होना चाहिए, जैसे कि आरोग्य संजीवनी, जिस ये इंश्योरेंस प्रोडक्ट लॉन्च किया गया था by the I R D A I. तीसरी बात ये बोली यहाँ पर नीति आयोग ने कि आप क्या कर सकते हो, ये जो पी एम जे है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसका ही एक्सटेंशन कर सकते हो, ज़्यादा बेनिफिशरीज को इसमें इंक्लूड कर सकते हो। तो NITI Aayog recommendations on the missing middle are very crucial for the middle and the lower middle class, क्योंकि जो पीपल टॉप पिरामिड पे होते हैं वो तो हेल्थ इंश्योरेंस खुद खरीद लेते हैं, जो नीचे वाले होते हैं उनको यहाँ पर सेंटर और स्टेट्स उनके लिए हेल्थ इंश्योरेंस की व्यवस्था कर देता है, लेकिन जो लोग मिडल में होते हैं बेसिकली उनके पास कोई भी फाइनेंशियल हेल्थ प्रोटेक्शन नहीं होता है। अगर कोई भी मेडिकल इमरजेंसी होती है तो मेडिकल इमरजेंसी में हेल्थ प्रोटेक्शन ना होने के चलते वो लोग पॉवर्टी में फॉल हो जाते हैं। अब यहाँ पर हम प्रधानमंत्री जे के बारे में देख लेते हैं। तो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसको पहले नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन स्कीम के नाम से भी जाना गया था, तो इसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और दूसरे हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स। अब इसमें फैमिलीज़ को सेलेक्ट कैसे किया जाता है कि कौन इसके बेनिफिशियरीज होंगे, तो ये बेनिफिशियरीज सेलेक्ट किए जाते हैं socio economic caste census database से, जो कि 2011 में डेटाबेस बनाया गया था। तो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस से ये जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसमें 5 लाख पर फैमिली पर ईयर दिया जाता है for the secondary and tertiary care hospitalisation. तो secondary and tertiary care, primary नहीं है यहाँ पर, सेकेंडरी और टर्शरी है, across public and private empanelled hospitals in India. तो लगभग 10 करोड़ फैमिलीज है, तो 10 और एक फैमिली में मान लो ऑन एन एवरेज 5 लोग हैं, तो 50 करोड़ यहाँ पर बेनिफिशियरीज हो गए। कैशलेस एक्सेस दी जाती है हेल्थ केयर सर्विसेज के लिए। नोडल एजेंसी है इसकी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, तो यहाँ पर नोडल एजेंसी इस बार पूछी भी गई थी प्रॉब्लम्स में, नोडल एजेंसी, इसलिए नोडल एजेंसीज इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो सबकी नोडल एजेंसी आपको पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एन डी पी एस की कौन सी नोडल एजेंसी है, वैसे यहाँ पर नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है। जो स्कीम है वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और इसके कुछ सेंट्रल सेक्टर कंपोनेंट्स भी। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम का मतलब ये है कि इसमें जो स्टेट है वो अपना शेयर देगा, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं, एलिजिबिलिटी में कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं, फैमिली साइज कितना भी हो सकता है, एज का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं, जेंडर का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं। इसके अलावा प्री एग्जिस्टिंग कंडीशंस भी कवर्ड है, प्री और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन दोनों चीज़ें कवर है। तो लगभग 3 डेज ऑफ प्री हॉस्पिटलाइजेशन का खर्चा और 15 डेज ऑफ पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का खर्चा सब कुछ इंक्लूडेड है। डायग्नोस्टिक्स और मेडिसिन की भी कॉस्ट इंक्लूडेड है। जो बेनिफिट्स हैं वो आप कहीं भी ले सकते हैं अक्रॉस द कंट्री. तो ये आपको कुछ प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के बारे में पता होना चाहिए। दो कंपोनेंट्स हैं, पहला प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, दूसरा हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स। यहाँ पर सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर 5 लाख पर फैमिली पर ईयर मिलते हैं।
कोई भी जेंडर के बारे में जेंडर, इसके अलावा फैमिली का कितना साइज़ होना चाहिए, इसके बारे में कोई भी कंडीशन नहीं है। इसके अलावा प्री और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन दोनों चीज़ें कवर होती हैं, जो बेनिफिट्स हैं वो अक्रॉस द कंट्री यहाँ पर पोर्टेबल हैं। I hope आपको ये न्यूज़ समझ आ गई हो। अब यहाँ पर एन सी एल ई टी के चेयरपर्सन जो है वो बन गए जस्टिस अशोक भूषण। तो justice Ashok Bhushan as a full time chairperson of the N C L E T. इसके अलावा जो एन सी एल टी, तो एन सी एल टी और एन सी एल ई टी, तो एन सी एल टी होता है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल और इसका अपीलेट होता है एन सी एल ई टी। तो एन सी एल ई टी के चेयरपर्सन बने अशोक भूषण, लेकिन जो एन सी एल टी के चेयरपर्सन है वो है रामालिंगम सुधाकर। आगे चलते हैं हम। अब यहाँ पर एन सी आर बी ने रिपोर्ट निकाली, रिपोर्ट का नाम है accidental deaths and suicides in India 2020 report. तो यहाँ पर जो सुसाइड्स हैं वो लगभग 10% बढ़ चुके हैं 2019 से अगर कंपेयर किया जाए, with student suicide seeing the highest percentage increase, जिसमें स्टूडेंट्स का सुसाइड में देखा गया कि हाईएस्ट परसेंटेज इंक्रीज है लगभग 21.20%। तो increase in suicides recorded in 2020 was the highest since 1982। तो 1982 के बाद से यहाँ पर सबसे ज़्यादा सुसाइड्स देखा गया है। जो सुसाइड रेट है वो ऐसा देखा जाता है कि पर लाख पॉपुलेशन में कितना ज़्यादा सुसाइड हो रहा है, तो suicide rate number of suicides per lakh population तो काफ़ी इंक्रीज देखा गया। सबसे ज़्यादा suicide rate daily wage workers में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। तो बेसिकली 9 कैटेगरीज में डिवाइड करके लोग देखते हैं। सबसे ज़्यादा डेली वेज वर्कर्स में कहाँ पर सुसाइड हुआ तो वो तमिलनाडु में लगभग छः हज़ार चार सौ पंचानवे, followed by Madhya Pradesh, then Maharashtra, then Telangana and then finally Gujarat. तो ये रिपोर्ट का नाम accidental deaths and suicides in India, जो कि एन सी आर बी निकालता है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो, और यहाँ पर सुसाइड्स पड़े हैं। अब यहाँ पर एक स्कीम है केरला की, वो मिनॉरिटीज़ के लिए स्कीम है, वो मिनॉरिटी को स्कॉलरशिप्स देते हैं। तो उन्होंने स्कीम को ऐसे डिवाइड कर रखा है कि जो 80% स्कॉलरशिप है वो मुस्लिम्स को दी जाएगी और जो 20% है वो क्रिश्चियंस को दी जाएगी। तो हाई कोर्ट ऑर्डर, तो हाई कोर्ट ने इस बेसिकली स्कीम को क्वॉश कर दिया था, quashing the state's scheme to provide minority scholarship to Muslims and Christian in eighties to twenty ratio. अब यहाँ पर हाई कोर्ट का ये है, ये कहना कि आप डेटा बेस से आप डेटा कलेक्ट करो, उसके बाद देखोगे किसकी कितनी पॉपुलेशन, आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर स्कॉलरशिप दो, ना कि आपने अपने विम्स एंड फैंसीज पे डिसाइड कर दिया कि एटीज़ टू ट्वेंटी में दिया जाएगा। तो high court had set aside the eighties to twenty scheme saying that the state has to treat both minority communities equally. तो यहाँ पर आप किसी एक कम्युनिटी को अपीज़ नहीं कर सकते, आपको दोनों कम्युनिटीज़ को इक्वली ही ट्रीट करना है। तो इसके लिए आप यहाँ पर पहले डेटा कलेक्ट करो, उसके बाद देखो कि किस मिनॉरिटी की कितनी पॉपुलेशन, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर स्कीम डिज़ाइन करो। तो high court had directed that the scholarship must be distributed among the notified minorities in accordance with the population proportion as per the latest census. तो हम आगे चलते हैं। अब ये जो बेसिकली अब ग्लासगो में सबमिट होने वाली है C O P twenty six U N F triple C की, तो उससे पहले जो बातें होती रहती हैं, जैसे कि बजट आने वाला होता है तो उससे पहले उसके बारे में डिस्कशन होता है, तो वही सब डिस्कशन चल रहा है, रोज़ इसके ऊपर आर्टिकल्स आते हैं। तो यहाँ पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 होने वाला है U N F triple C की। इससे पहले आई पी सी सी की रिपोर्ट भी आई है, तो ये फर्स्ट टाइम है जब से जो डोनाल्ड ट्रंप है वो पहले बाहर निकल गए थे पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से, फिर यूएस ने री एंटर किया। तो री एंट्रेंस के बाद यहाँ पर यूएस पहली बार यहाँ पर पेरिस एग्रीमेंट में जब बातचीत होगी तो यहाँ पर यूएस भी होगा। तो it is also the first since the US re enter the Paris agreement. तो पेरिस एग्रीमेंट एग्रीमेंट से डोनाल्ड ट्रंप ने खुद को बाहर निकाल लिया था। उनको ऐसा लगता था जो क्लाइमेट चेंज है वो रियलिटी नहीं है, तो क्लाइमेट चेंज एक होक्स है, जिसकी वजह से उन्होंने खुद को बाहर निकाल लिया था। लेकिन फिर जो बाइडन आए तो उन्होंने वापस से पेरिस एग्रीमेंट में री एंटर किया। तो यहाँ पर यूएस भी प्रेजेंट होगा और यूएस का प्रेजेंट होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यूएस भी लार्जेस्ट एमिटर में से एक है। तो सेकंड लार्जेस्ट एमिटर है बेसिकली, पहला तो चाइना हो चुका है। While most of the rules were completed in 2018, the technical rules for emissions, तो यहाँ पर बात की जाएगी कि जो कार्बन मार्केट है उसके रूल्स का डिसीजन लिया जाएगा कॉप ट्वेंटी सिक्स में। तो while most of the rules were completed in 2018, तो 2018 में काफ़ी रूल्स कंप्लीट कर लिए गए थे, लेकिन कुछ टेक्निकल रूल्स रह गए थे एमिशन ट्रेडिंग मार्केट्स को लेकर, जो कि इस बार डिसाइड किए जाएंगे। इसके अलावा 1.07 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो चुका है। अब यहाँ पर जो बोला गया था कि हम कोशिश करेंगे कि 2 डिग्री तक रखें और, और ज़्यादा कोशिश करेंगे कि 1.5 तक ही रखें, लेकिन 1.07 अभी हो चुका है। तो अब ये बहुत बड़ी बात है कि 1.07 हो चुका, उसके बाद 1.5 तक लिमिट करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। इंडिया जैसे कंट्रीज क्लाइमेट चेंज से बहुत ज़्यादा इंपैक्टेड हैं, तो India with both a high disaster risk level and high socio economic deprivation will be on the front line for such climate change impacts. तो हमारे ऊपर क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है। इंडिया ने अपने नेशनल डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पर सबमिट कर दिए थे और इंडिया उन पर काफ़ी अच्छे से काम भी कर रहा है। कुछ कंट्रीज़ ने नहीं सबमिट किए, जैसे कि इंडोनेशिया ने अभी तक नहीं सबमिट किए हैं। अब आईपीसीसी ने प्रेडिक्ट किया है कि यहाँ पर जो नेट जीरो की हम बात करते हैं कि 2050 तक नेट जीरो अचीव करना है, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि 2030 तक लगभग 2010 के लेवल से 45% यहाँ पर एमिशन कम कर दिए जाएँ। तो IPCC predict that carbon dioxide emissions need to be 45% below 2010। तो यहाँ पर जो 2010 पे एमिशन लेवल था उससे 45% कम करना पड़ेगा 2030 तक, तभी हम नेट जीरो पहुँच पाएंगे 2050 तक। और अगर हम चाहते हैं कि 1.5 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर यहाँ पर लिमिट करें तो 2050 तक नेट जीरो पहुँचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो हम तभी पहुँच सकते हैं जब हम यहाँ पर 45% कम कर दें बाई 2030। और यूएनईपी गैप रिपोर्ट निकली थी जिसमें ये पता चला था अगर जैसे अभी एमिशंस हो रहे हैं, अगर वैसे ही एमिशंस होते रहे तो 2.7 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो जाएगा। तो जहाँ पर बात की जा रही है 1.5 डिग्री करने की तो 2.7 डिग्री हो जाएगा, जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ पर जो कंट्रीज़ को बोला गया था कोपेनहेगन समिट में कि यहाँ पर जो, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर का फाइनेंस प्रोवाइड करेंगे टू द डेवलपिंग कंट्रीज़। तो इन डेवलप्ड कंट्रीज़ का कहना है कि 2020 से तो हम नहीं प्रोवाइड करा पाएंगे, हम 3 साल बाद प्रोवाइड करेंगे 2023 से। तो the UK host of COP twenty six released a climate finance delivery plan earlier this week, charting a course for delivery in 2023। तो बेसिकली 3 साल तो हम शेड्यूल से पहले ही पीछे हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है जो कंट्रीज है वो लॉन्ग टर्म गोल्स दे रही हैं कि हम 2050 में कार्बन न्यूट्रल होंगे, तो बीच में उनकी क्रेडिबिलिटी कहाँ से इंश्योर होगी। तो there are however serious issues of credibility, accountability and fairness at play. तो अभी क्या कर रहे हैं जो लीडर्स हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि जो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो फ्यूचर जनरेशन के ऊपर चली जाए।
जैसे कि जर्मन फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट ने ये डायरेक्ट किया था, जो जर्मन गवर्नमेंट उसको अपने शॉर्ट टर्म क्लाइमेट एक्शन को स्ट्रेंथन करने की जरूरत नहीं, तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी फ्यूचर जनरेशन के ऊपर चली जाएगी। तो strengthen its short term climate action so as not to place freedom and rights limiting burdens on future generation. यहाँ पर तो ये सारे ऐसे वायदे करके चले जाएंगे, तो ये वाली लीडरशिप तो रहेगी नहीं 2050-60 तक, तो 2050-60 में जो नई लीडरशिप आएगी उसके ऊपर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाएगी। तो यहाँ पर इंट्रा जनरेशनल अनफेयरनेस भी बहुत ज़्यादा है। तो इंट्रा जनरेशनल अनफेयरनेस तभी दूर हो सकती है जब लीडर्स अभी से काम करना की शुरुआत कर दो और ऐसी कोशिश करें। अब 2030 तक यहाँ पर थोड़े कम करेंगे तभी तो 2050 तक नेट कार्बन जीरो न्यूट्रल हो पाएंगे। और यहाँ पर जो ये लोग हैं, ये लोग कोई नेचुरल तरीके से यहाँ पर कार्बन को कैप्चर करने की कोशिश नहीं कर रहे नेट जीरो न्यूट्रलिटी के लिए। ये लोग बेसिकली यहाँ पर बेट लगा रहे हैं कि इनके पास टेक्नोलॉजीज आई जाएगी, टेक्नोलॉजी की वजह से ये लोग कार्बन को कैप्चर कर लेंगे। तो they are presuming extensive reliance on carbon removal technologies. तो ये लोग कोई एफॉरेस्टेशन करके यहाँ पर कार्बन सिंक का काम नहीं करवाने वाले हैं, ये लोग कार्बन रिमूवल टेक्नोलॉजीज के ऊपर ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, जिसकी वजह से सारा बर्डन जो है वो फ्यूचर जनरेशन के ऊपर पड़ने वाला है। और बाकी इन कंट्रीज़ को ज़रूरत है कि जल्द से जल्द ये लोग नेट ज़ीरो हों, क्योंकि जो इंडिया जैसे कंट्रीज़ है अभी उनका पर कैपिटा एमिशन जो हमारे एमिशन है वो पीक होंगे, क्योंकि अभी हम डेवलप हो रहे हैं, अभी हम डेवलप हुए नहीं है, तो हमारा जो एमिशंस वो पीक होंगे। तो तब तक ज़रूरत है कि ये जो कंट्रीज़ है ये अपने एमिशंस कम करें, ताकि बाद में हमारे पास समय हो कि हम अपने एमिशंस कम कर सकें। हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ये है कि अगर हम चाहते हैं जो हमारे सिटीजन्स है वो ट्रूली डिजिटाइजेशन का फ़ायदा उठा सके, तो हमें तीन स्टेप्स लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वो तीन स्टेप्स अभी हम डिस्कस करेंगे। Large segments of Indian still can't access और haven't learn to trust digital artifacts. तो यहाँ पर लोगों में ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है, वो डिजिटल आर्टिफैक्ट्स के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते। दूसरी बात, जेंडर डिजिटल डिवाइड बहुत ज़्यादा है, तो जेंडर डिजिटल डिवाइड बहुत ज़्यादा है, ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है टेक्नोलॉजी को लेकर। तो ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व कैसे हो सकती है? तो ऑथर ने यहाँ पर तीन स्टेप्स बताए। पहला ये कि आप कोई भी यहाँ पर डिजिटल टेक्नोलॉजी बनाते हो तो आप वो लोगों के कॉन्टेक्स्ट को लेकर ध्यान दो कि सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट को लेने के बाद आप यहाँ पर कोई यहाँ पर ऐप बनाओ, उसके बाद लोगों में डिसेमिनेट करो। आप ऐसे टॉप डाउन अप्रोच मत करो कि आपने ऐप बना दी उसके बाद डिसेमिनेट करने की कोशिश करो, नहीं, पहले उनकी नीड्स देखो कि उनकी नीड्स क्या है। इसका एग्जाम्पल एक यूपीआई हो सकता है। यूपी, यूपीआई ने लोगों के यहाँ पर नीड्स देखने के बाद ऐप बनाया, जिसकी वजह से जो यूपीआई है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, यहाँ तक कि अमंग द विलेजेस भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो this means understanding socio cultural context and lived realities before designing tech solutions and doing so in a participatory manner. तो यहाँ पर ये शिफ्ट ये नहीं होना चाहिए कि build first and then disseminate approach, ये अप्रोच नहीं होनी चाहिए, बल्कि क्या अप्रोच होनी चाहिए कि सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट को लेने के बाद यहाँ पर कोई ऐप बनाई है। दूसरी बात ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है टेक्नोलॉजी को लेकर वो तब सॉल्व हो सकता है जब आप यहाँ पर ह्यूमन इंटरमीडियरीज को इन्वॉल्व करो। अब यहाँ पर जो रूरल इंडिया होता है वो ज़्यादातर अपने पंचायत लेवल के ऊपर जो उस समय वहाँ के ऑफिसर्स होते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट रखता है। तो अगर जो वो ऑफिसर्स हैं वो कोशिश करेंगे जो यहाँ पर विलेजर्स हैं वो यूज़ करें टेक्नोलॉजी का, तो यहाँ से एक ट्रस्ट बिल्ड हो सकता है। तो second, harness the trusted human interface to serve those who are not comfortable with technology. तो यहाँ पर जो लोग टेक्नोलॉजी के साथ कंफर्टेबल नहीं है तो आप उनको टेक्नोलॉजी के साथ कंफर्टेबल बना सकते हो उन लोगों का यूज़ करके जिनके ऊपर वो लोग यहाँ पर ट्रस्ट करते हैं।
तीसरी बात ये, एक एंकर एंटिटी बनाने की ज़रूरत है जो कि इनोवेटर्स, पॉलिसी मेकर्स, रिसर्चर्स सबको एक साथ में लेकर आए, ताकि जो गवर्नमेंट टेक में हम कोई भी यहाँ पर ऐप बनाएं और हम डिजिटाइजेशन चाहें तो जो डिजिटाइजेशन है वो सिटीजन सेंट्रिक हो सके। हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले ये बताया गया इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर आर्टिकल है कि 1886 में यहाँ पर एक व्हीकल बनाई गई थी जो कि पावर्ड हो रही थी बाय गैस इंजन, ठीक है। फिर ये बताया गया जो गैस इंजन से यहाँ पर व्हीकल्स पावर्ड हो रही थी, लेकिन धीरे धीरे उनको ओवर पावर कर दिया इन फॉसिल फ्यूल्स जैसी व्हीकल ने। तो 1900 में एक इलेक्ट्रिक कार बनाई गई, उसके बाद फोर्ड आ गया। फोर्ड ने क्या किया, उन्होंने फॉसिल फ्यूल बेस्ड व्हीकल्स बनाने लगे और फिर फॉसिल फ्यूल बेस्ड व्हीकल जो थी वो सस्ती थी, जिसकी वजह से उन्होंने इलेक्ट्रिक व्हीकल को ओवर पावर कर दिया। तो industrialization has closely followed our ability to move quickly between vast distances with the dependence of humanity on fossil fuels. उसके बाद फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर डिपेंडेंट हो गए। ये जो ओपेक वाले कंट्रीज हैं इनके पास बहुत सारा तेल हो गया तो ये लोग तेल एक्सपोर्ट करने लगे, जिसकी वजह से जो लोग हैं वो डिपेंडेंट हो गए on the fossil fuel vehicles और यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट था वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गया। तो as the human species settled into a fossil fuel based transportation, तो यहाँ पर जो ह्यूमन स्पीशीज़ है वो फॉसिल फ्यूल बेस्ड ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर चली गई। लेकिन उसका एक इम्पैक्ट सबसे बड़ा ये हुआ कि हमारा जो प्लानट वो पॉल्यूट होता गया। इंडिया में लगभग दस मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ हैं पूरे वर्ल्ड में देखो तो, और इसका एक सबसे जो पॉल्यूशन का एक सबसे बड़ा कारण होता है वो व्हीकुलर पॉल्यूशन भी होता है। सो it is unsurprising, तो यहाँ पर बहुत ज़रूरत है कि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ मूव करें। तो नाइनटीन हंड्रेड में तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो थी वो फ्यूल बेस्ड वन से हार गई, लेकिन ये केस अब नहीं होगा। क्यों? जो इलेक्ट्रिक व्हीकल होती है वो किसके ऊपर ऑपरेट करती है? वो इलेक्ट्रिक मोटर के ऊपर ऑपरेट करती है, ना कि इंटरनल कंबशन इंजन के ऊपर। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक मोटर के ऊपर ऑपरेट करती है, इसके अलावा बैटरी का यूज़ करती है, ना कि फ्यूल टैंक का। ईवीज़ की रनिंग कॉस्ट कम होती है क्योंकि उसमें पार्ट्स कम होते हैं, रनिंग कॉस्ट कम होती है, पार्ट्स कम होते हैं, एनवायरमेंटल फ्रेंडली होती है। जो फ्यूल कॉस्ट होता है वो भी कम होता है। अगर एक किलोमीटर यहाँ पे ईवी का यूज़ किया जाए तो सिर्फ अस्सी पैसा रुपये खर्च होगा, लेकिन अगर इंडिया में एक kilometre fossil fuel based vehicle चलाओ तो लगभग सात आठ रुपये खर्च होते हैं। तो यहाँ पर ईवीज़ यहाँ पर सस्ती भी हैं, तो इकोनॉमिकल भी हुई। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारे प्लान भी किए हैं ताकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ लोग शिफ्ट हों। For example national electric mobility mission plan, जिसमें ये बोला गया था कि 2030 तक लगभग तीस परसेंट हमारी जो व्हीकल्स होंगी वो इलेक्ट्रिक चार्ज होंगी, लेकिन हो सकता है हम उस टारगेट को मेट ना कर पाएँ। उसके बाद फेम स्कीम लेकर आया, fast adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles scheme 2019 में, जिसमें यहाँ पर सब्सिडीज़ दी जाएगी, लोगों को टेक्नोलॉजी दी जाएगी ताकि मैन्युफैक्चरिंग हो सके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की। फिर 1.5 बिलियन डॉलर का हमने बजट दिया, जिसमें फेम में ये था कि हम यहाँ पर रोड में रोड टैक्स में कुछ सब्सिडी देंगे लोगों को, रजिस्ट्रेशन टैक्स में कुछ सब्सिडी देंगे ताकि यहाँ पर लोग जो हैं वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अडॉप्ट करें। कुछ कंपनीज है जैसे कि अमेजोन, स्विगी, जोमेटो, ये लोग बेसिकली डिलीवरी के लिए अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यूज़ करेंगे। जो महिंद्रा वो पार्टनर करा ओला, टाटा मोटर्स के साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल डिलीवरी के लिए। तो बेसिकली हम इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ बहुत तेज़ी से मूव करना है। जो हमारा मार्केट होने वाला है इलेक्ट्रिक व्हीकल का वो दो, दो हज़ार पच्चीस में लगभग सात सौ मिलियन डॉलर का होने वाला है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है इलेक्ट्रिक व्हीकल को लाने में, वो ये है कि चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा कमी है और यहाँ पर चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। इसके अलावा लिथियम बेस्ड बैटरी चाहिए, लिथियम की इंडिया में ज़्यादा प्रोडक्शन होती नहीं है। तो these batteries need to be charge usually, in batteries को लगभग दो सौ, दो सौ पचास किलोमीटर बाद चार्ज करना पड़ता है। इसके लिए ज़रूरी कि बहुत अच्छा चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर हो। तो यहाँ पर हमें चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
अगर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल के मार्केट में इंडिया अपने प्लेस बनाना चाहता है तो ज़रूरत है कि हम अपना चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा अच्छा बनाएं। ईवी बैटरीज में देखो तो चाइना की एक कंपनी है, वो हाईएस्ट में है, वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर ईवी बैटरीज बनाती है। तो the largest supplier of lithium based EV batteries are reported to be the Chinese company. तो यहाँ पर जो फॉसिल फ्यूल बेस्ड व्हीकल्स है जिसकी पूरी मोनोपोली यहाँ पर ओपेक जैसे कंट्रीज़ ने ले रखी है, तो आगे जब इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट आएगा तो यहाँ पर पूरी मोनोपोली चाइनीज़ कंपनी के बन जाएगी। तो यहाँ पर ज़रूरत है इंडिया को कि अपना इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट अच्छा बनाए अगर हम डोमिनेट करना चाहते हैं ट्रांसपोर्टेशन वर्ल्ड में। नेक्स्ट आर्टिकल हमें डिस्कस नहीं करेंगे, ये यूजफुल आर्टिकल नहीं है बिल्कुल भी एग्जाम के पर्पज़ से। अब तालिबान ने यह बोला कि वो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस से जूझ रहा है और जो भी पैसे उसके फ्रोज कर रखे हैं, जो भी एसेट्स उसको दे दिए जाएं। तो Afghanistan Taliban government is pressing for the release of billions of dollars of central bank reserves. तो इनके जो भी रिजर्व्स हैं, फोरेक्स रिजर्व्स हैं, वो यूएस ने बेसिकली सारे फ्रोज कर दिए थे जब यहाँ पर तालिबान ने पूरा कैप्चर कर लिया था। तो Afghanistan parked billions of dollars in assets overseas with the US Federal Reserve and other banks in Europe, but that money has been frozen. तो इनके सारे एसेट्स को फ्रोज कर दिया गया था जब यहाँ पर तालिबान ने सब कुछ कैप्चर कर लिया था। अब तालिबान इससे पहले भी रूल कर चुका है 1996 से लेकर 2001 में, जिसमें विमेन को पेड एम्प्लॉयमेंट में नहीं अलाउड था। इसके अलावा जो विमेन वो एजुकेशन नहीं ले सकती थी, अगर उनको बाहर जाना है तो किसी मेल रिलेटिव के साथ ही जाएंगी। अब इनका ये कहना है जो मनी है अफगान नेशन का और उनको वापस दे देना चाहिए। और ऊपर से ब्लैकमेल भी करें कि अगर आपने हमारा पैसा वापस नहीं दिया तो माइग्रेशन क्राइसिस हो सकती है, माइग्रेशन क्राइसिस की वजह से जो लोग हैं वो यूरोप में ही जाएंगे, तो आपको ही प्रॉब्लम होगी अल्टीमेटली। तो one top central bank officials called on European countries including Germany to release their share of the reserves to avoid an economic collapse that could trigger mass migration towards Europe. यहाँ पर यूएस ने इनको 144 मिलियन डॉलर की असिस्टेंस भी दी है। बाकी यहाँ पर पोप ने भी बोला है कि क्लाइमेट चेंज जो है, क्लाइमेट अलार्म को लेकर यहाँ पर कंट्रीज़ को जल्द से जल्द एक्ट करना चाहिए। अब 2050 का टारगेट तो है, लेकिन जो चाइना जैसे कंट्री उन्होंने तो 2060 का नेट जीरो कार्बन टारगेट दे रखा कि हम नेट जीरो न्यूट्रलिटी 2060 तक अचीव करेंगे, तो मुश्किल है कि 1.5 डिग्री तक टेम्परेचर को कैसे लिमिट रखना है। आपको एच वन बी वीज़ा के बारे में तो पता होगा, नॉन इमिग्रेंट वीज़ा है जो कि यूएस कंपनीज फॉरेन वर्कर्स को देती हैं। अगर कोई फॉरेन वर्कर किसी स्पेशलिटी ऑक्यूपेशन के लिए लाया जाता है तो स्पेशलिटी ऑक्यूपेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मार्केट रिसर्च को भी अब एक स्पेशलिटी ऑक्यूपेशन मान लिया गया है और उसके लिए भी एच वन बी वीज़ा मिल सकता है। तो H one B visa is a non immigrant visa that allows US companies to employ foreign workers in speciality occupation that require theoretical और टेक्निकल एक्सपर्टीज। अब यहाँ पर किसी ने पटिशन फाइल की होगी पाक इस्लामिक कोर्ट में कि यहाँ पर मिनिमम एज अगर मैरिज की सेट की जाती फॉर द गर्ल्स तो वो अगेंस्ट इस्लाम है, क्योंकि इस्लाम में ये बात की गई है कि कोई मिनिमम एज नहीं होती मैरिज की। तो इनके, अ, इस्लामिक कोर्ट ने बोला नहीं ये सब बिल्कुल गलत है, इस्लाम में ऐसा नहीं लिखा है कि कोई मिनिमम एज नहीं होनी चाहिए। तो the verdict may settle a controversy over child marriage fuelled by the insistence of radical elements that Islam has not allowed to fix age for marriage. तो उनका ये कहना है जो इस्लाम है उसने कोई फिक्स एज नहीं कर रखी है मैरिज की, और इसलिए चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929 के कुछ प्रोविजंस जो हैं वो अल्ट्रा वायर्स हैं। लेकिन फिर बाद में इनकी कोर्ट ने बोला ऐसा नहीं है, बहुत सारे इस्लामिक कंट्रीज़ में यहाँ पर चाइल्ड मैरिज की एज है। For example there are many Islamic countries wherein minimum age for marriage for male and female is fix, like in Jordan, Malaysia, Egypt, Tunisia.
आगे चलते हैं हम यहाँ पर। अब यहाँ पर कर्नाटका ने कर्नाटका पुलिस एक्ट 1963 में अमेंडमेंट्स करते हुए ऑनलाइन गेमिंग को भी कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल ऑफेंस बना लिया। मतलब अगर ऑनलाइन गैम्बलिंग भी होती है, फॉर एग्जांपल ड्रीम इलेवन को भी यहाँ पर गैम्बलिंग में ही रखा गया है, तो उसको नॉन बेलेबल ऑफेंस बना दिया गया। अब इसके एक्ट के बाद बहुत सारी कंपनीज यहाँ पर पिटीशन लेकर गई कि नहीं ये तो अगेंस्ट है, क्योंकि जो ड्रीम इलेवन वगैरह ये लोग गैम्बलिंग में नहीं आते हैं। तो it was passed in Karnataka despite similar laws introduced in Tamil Nadu, Kerala and Telangana. तो इससे पहले और भी यहाँ पर स्टेट्स ने एक्ट पास किए थे, तो उन स्टेट के एक्ट को उनकी हाई कोर्ट्स ने बेसिकली अल्ट्रा वॉइड्स डिक्लेयर कर दिया था। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि गेम ऑफ स्किल तो अलाउड होता है, लेकिन गेम ऑफ चांस गैम्बलिंग में आता है। तो one of the primary grounds on which the new gaming laws in Karnataka, Kerala and Tamil Nadu have been challenged is that games of skill have been clubbed along with games of chance. अब इनका ये कहना है पिटिशनर्स का कि गेम ऑफ चांस और गेम ऑफ स्किल्स दोनों को इंक्लूड कर दिया गया है if the games of skills are played for prize और बेट्स। अब यहाँ पर गवर्नमेंट का तो ये कहना है अगर गेम्स ऑफ स्किल में भी प्राइजेस और बैटिंग की जा रही है तो वो भी गैम्बलिंग में आ जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर कर्नाटका के पुलिस एक्ट में गेम्स ऑफ स्किल्स को भी इंक्लूड कर लिया गया है। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट था 1957 में, जिसमें ये बोला गया था कॉम्पिटिटिव गेम्स ऑफ स्किल्स, जो गेम्स ऑफ स्किल है वो बिजनेस एक्टिविटी मानी जाएगी under article 19(1)(g of the constitution. तो गेम्स ऑफ स्किल तो अलाउड किए थे सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन गेम ऑफ चांस पूरी तरीके से बंद कर दिया था। और रमी और हॉर्स रेसिंग को यहाँ पर क्लासीफाई किया गया था by the Supreme Court as games of skill. ठीक है, तो रमी और हॉर्स रेसिंग को यहाँ पर गेम्स ऑफ स्किल माना गया था और बाकी यहाँ पर जो भी गेम्स ऑफ स्किल उसको बिजनेस एक्टिविटी माना गया था under article 19(1)(g of the constitution. आगे चलते हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बोला जो स्टेट्स है उनके पास लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस नहीं है कि वो गेम्स ऑफ स्किल को यहाँ पर प्रोहिबिट कर दें, and that only games of chance can be regulated. तो यहाँ पर सिर्फ जो स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है वो ये है कि वो सिर्फ गेम्स ऑफ चांस को रेगुलेट कर सकती है, ना कि यहाँ पर गेम्स ऑफ स्किल को। अब what forms of gambling does the new law cover. अब ये जो कर्नाटका का लॉ है वो ये कहता है कि अगर आप किसी दूसरे की स्किल के ऊपर भी बैट करो, अपनी स्किल के ऊपर बैट ना करके किसी दूसरे की स्किल के ऊपर भी बैट करो तो वो भी गैम्बलिंग में आता है। तो it also puts betting on the skills of other in the category of gambling, कि आप अपनी स्किल के ऊपर भरोसा ना करके किसी और की स्किल के ऊपर यहाँ पर बैटिंग कर रहे हो तो वो भी गैम्बलिंग में ही आएगा। अब इसके ऊपर क्या डिसीजन होता है वो तो देखने वाली बात है। तो आपको I hope समझ आ गया हो कि कर्नाटका पुलिस एक्ट 1963 में यहाँ पर गैम्बलिंग को इंक्लूडिंग ऑनलाइन गैम्बलिंग को एक कॉग्निजेबल ऑफेंस बना दिया गया था, जिसको लेकर काफ़ी पिटिशनर्स यहाँ पर कोर्ट में गए। उनका ये कहना है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने 1957 में जजमेंट दिया था, जो गेम्स ऑफ स्किल है वो बिजनेस एक्टिविटी होंगे under article 19(1)(g of the constitution, और रमी और हॉर्स रेसिंग को यहाँ पर गेम ऑफ स्किल माना गया था, ना कि गेम ऑफ चांस। लेकिन यहाँ पर जो कर्नाटका का जो एक्ट है वो बेसिकली ये बोलता है कि यहाँ पर गेम्स ऑफ स्किल अगर किसी दूसरे की स्किल के ऊपर भी आप बेट करते हो तो वो भी यहाँ पर गैम्बलिंग में ही आएगा। इंडिया में क्रिश्चियंस जो है वो थर्ड लार्जेस्ट रिलीजियस कम्युनिटी हैं। सेंसस 2011 के डेटा के अकॉर्डिंग ये थर्ड लार्जेस्ट कम्युनिटी है, 2.3% पॉपुलेशन। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन हिंदूज़ की है लगभग 80%, फिर मुस्लिम्स की 14% और यहाँ पे थर्ड लार्जेस्ट है क्रिश्चियंस जिनकी 2.3% पॉपुलेशन है।
अब यहाँ पर मेटावर्स, मेटा जो यहाँ पर इन्होंने अपनी पेरेंट कंपनी का नाम रखा है फेसबुक ने मेटा, तो मेटा का जो लोगो है वो इन्फिनिटी है। ग्रीक में मेटा का मतलब होता है आफ्टर और बियॉन्ड, तो in Greek meta is after और beyond. Facebook the company will now be called Meta. तो फेसबुक ने रीब्रांड कर लिया अपना आपको मेटा की तरह, जैसे कि यहाँ पर गूगल की जो पेरेंट कंपनी है अल्फ़ाबेट, वैसे यहाँ पर अब ये फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, ये सब अब एक इनकी एक पेरेंट कंपनी होगी जिसका नाम होगा मेटा। अब इसके अलावा फेसबुक एक मेटावर्स भी बना रहा है, तो मेटावर्स एक वर्चुअल रियलिटी, ऑगमेंटेड रियलिटी होगी जिसमें कहीं भी ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, इंसान कहीं भी वर्चुअली ट्रांसपोर्ट हो सकता है और उसको ऐसा लगेगा कि वहाँ पर वो फिजिकली प्रेजेंट है। यहाँ पर दो और नाम है, एक वी आर डिवाइस है जिसका नाम है प्रोजेक्ट कैम्ब्रिया, इसके अलावा जो ए आर ग्लासेस हैं ये भी फेसबुक के हैं जिसका नाम है एरिया। तो Facebook also has its augmented reality glasses project called Aria. इसके अलावा वी आर है जिसका नाम है प्रोजेक्ट कैम्ब्रिया। आगे हम चलते हैं। अब यहाँ पर India is pushing G twenty nations. अब इंडिया जी ट्वेंटी नेशंस को पुश कर रहा है, जो लार्ज मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन हैं वो मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स उस कंट्री में पे करें जहाँ पर वो ऑपरेट करती हैं। तो India is pushing G twenty nations to ensure that large multinational corporations pay minimum corporate tax in the countries in which they operate. तो नंबर ऑफ कंट्रीज क्या करते हैं, वो अपना प्रॉफिट शिफ्ट कर देते हैं उन कंट्रीज में जो कि लो टैक्स जूरिस्डिक्शन में, जहाँ पर कम टैक्स देने की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर इंडिया ने ये बात रखी है कि कंट्रीज वहाँ पर ही टैक्स पे करें जहाँ पर वो ऑपरेट करती हैं। तो इंडिया जब ये एम एन सीज अपने टैक्स को शिफ्ट कर देती हैं to the low tax jurisdiction, उसकी वजह से इंडिया जैसे कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। इंडिया को लगभग ten point three billion dollar का हर साल नुकसान होता है इन एम एन सीज़ की वजह से। तो tax reforms India has push the G twenty nation to address the mismatch between source of generation of profits. इसकी वजह से इंडिया ने इक्वलाइजेशन लेवी भी लगाया था दो परसेंट का, कि भले ये कंपनीज जो है वो अपने प्रॉफिट शिफ्ट कर दे, लेकिन उसके बाद भी उनको दो परसेंट तो यहाँ पर देना ही पड़ेगा। तो ये दो परसेंट लगाया गया था उन ट्रेड और सर्विसेज पे जो कि non resident e commerce operators करते हैं जिनका टर्नओवर दो करोड़ से ज़्यादा है। फिर उसके बाद यूएस ने रिटेलिएशन में हमारे ऊपर भी टैरिफ लगा दिया था, लेकिन यूएस ने फिर उसके ऊपर होल्ड कर दिया था। यूएस ने बोला था जो भी हम इंटरनेशनल टैक्सेशन के जो भी डिसीजन लेंगे फिर हम ओईसीडी और जी ट्वेंटी प्रोसेस के थ्रू लेंगे। तो बेसिकली आपको समझ आ जाना चाहिए कि बेसिकली इंडिया ये कहना चाहता है कि हमें बहुत ज़्यादा टैक्स लॉसेज होते हैं क्योंकि एम एन सीज़ क्या करते हैं, एम एन सीज़ अपना प्रॉफिट लो टैक्स जूरिस्डिक्शन में शिफ्ट कर देते हैं जिसकी वजह से हमें नुकसान होता है। तो हम चाहते हैं कि जहाँ पर वो ऑपरेट करते हैं वहीं पर वो टैक्स दें। अब यूएस का ये कहना कि उसकी कंपनीज हैं नुकसान हो रहा है, तो यूएस ने रिटेलिएशन, रिटेलिएशन के चलते हमारे ऊपर टैरिफ लगाने की बात की थी, लेकिन यूएस ने बाद में उस टैरिफ को होल्ड पर लगा दिया और यूएस ने बोला इंटरनेशनल टैक्सेशन में वो ये सारी बातें डिसाइड करेंगे। आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आया हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.